मनिपूर यहां महिला की नगनधिन निकाल कर इंसानियत को कलंकित करने वाली घटना के निश्यधार्त सोमवार के सूबर नौ बजे हिंगन घाट के महात्मा गांधी चौक से मुख निश्यध मोर्चा का एजन किया गया था स्थानिय महात्मा गांधी पुतला से कारंजा चौक विठोबा चौक अमिट का पुतला चौक से शहर के मुखे मार्क से होते हुए तैसिल आफिस पर मुख मूर्चा पहुचा विभाग यदिकारे को इस गंबीर घटना पर सामाजिक संगतना द्वारा ग्यापन दिया गया मनिपुर की घटना का शहर के अनेक सामजिक संगत विद्धे औरतियों ने शहर नागरी को द्वारा निशेद व्यक्त किया और ऐसी घटना कदा भी बरदाश हो नहीं सकती इस घटना से समाज की महिला वर्ग में भी देशत हो रही है देश में इस तरह की इंसानियत को कलंकित करने वाली घटना का जितना निशेद किया जाए उतना कम है ऐसे बावना अनेकों ने इस वक्त व्यक्त की इस मुक्त मोचे में बोड़ी संख्या में नागरिक सामाजिक संगत महिला आएं वा स्कूली बच्चों ने शामिल होकर इस घटना का निशेद व्यक्त किया असम राज्य की गुहाटी में पुलीस विभाग और असम के वन विभाग के सेयुकत अभियान में 28 जून 2030 को बाग के अविच्चिकार के मामले में हरियाना राज्य की बावरिया जंजाती के तीन व्यक्तियों को बाग की खाल और हड्यों के साथ गिरफतार किया गया उनसे प्राप्त प्रारंबिक जानकारी के आधार पर वंजीव अपराद नियतरन ब्यूरो नई दिली ने 29 जून 2030 को सला दी थी कि देश के सभी प्रमुख बाग अभ्यारनों के आसपास के शेत्रों में बागों के अवैद शिकार की संभावना है तदनसार उक्त शिकारियों ने चंदरपूर और गर्चिरोली के शेत्र वेग कैसे शिकार किया इसके प्रिष्टी करने और इसके बारे में अधिक उप्त जानकारी प्राप्त करने के लिए शेत्र निदेशक तालोबा अंधारी टाइगर रिजर्व ने तीन सदे से टीम को गुहाटी भेजा जब उप्त टीम ने गुहाटी की जेल में बंदारोफियों से पूछताच की तो जानकारी सामने आई कि उप्त शिकार गिरों के कुछ महत्यों पूंसत ऐसे गर्चिरोली विभाग के श्वेत्र में घूम रहे है उक्त गुप्त सुषना के आधार पर पुलिस विभाग की मदद से सबी संदिक्दों को गुप्त निगरानी में रखा गया और उनकी गिरफ्तारी के लिए मेलगा टाइगर रिजर्फ, ताड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्फ, चंदरपुर फॉरेस्ट रिजर्फ और गर्चिरोली फॉरेस्ट रिजर्फ की एक सन्युक्त टीम का गठन किया गया उक्त टीम दुआरा 23 जुलाई 2023 को दोपहर दो बजे स्थानी पुलिस की मदद से और उपस्तित से गर्चिरोली के पास अंबे शिवनी में च्छापे मारी की गई 46,000 नगत जब्द किये गए साथ ही वहारेने वाले सबी संदिक्दों 6 पुरुष 5 महिलाए और 5 बच्चों के पुछताच के लिए हिरासत मिलिया गया शहर और परिसर में लगातार बारिश हो रही है लेकिन इस बारिश से बशने के लिए अनेक निराधार रुध दुर्बल व्यक्तियों को बिकटा रथिक परिस्तिति के वज़ह से साधन नहीं है समाज के ऐसे लोगों को नारायन सेवा मित्र परिवार से रैंकोट डेकर सहरा दिया गया है बरसाद से बचाव करने शहर के वरत निराधार अपंग व्यक्तियों को स्थानीक कारंज़ा चौक में आयुजित करिकरम में रैंकोट का नीशिल क वित्रन किया गया इस वक्त अशोक आकडे उपादेश पीवी टेक्स्टाइल्स लिमिटेड जाम भैयाजी निखाडे पीवी टेक्स्टाइल्स लिमिटेड जाम अशोक मिहानी संचालक अशोक का इंडस्ट्रीज हिंगन घाट आदी मानेवर के हस्ते रेंड कोट का वित्रन किया गया कारिकरम सफलताथ नारायन सेवा मित्र परिवार के सभी पददिकारी वा सजेस्यों ने सही हो किया मित्र परिवार के इस सेवा भावी उपकरम की सर्वत सराना की जा रही है NBCN News के लिए हिंगन घाट से रवी नुरकर की रिपोर्ट बुलेटिन में वक्त चलाए यही रुकने का ताजा खबरों से रूबर होने के लिए आप देखते रहेए NBCN News नमस्कार